Hello friend, welcome to my YouTube channel Technical Question Hub. मैं हूं आलोक रंजन और ले आया हूं दोस्तों IOCL के लिए Universal Paper। ये बहुत ही मस्त पेपर है क्योंकि इसमें पीआरई के बहुत सारे क्वेश्चन आपको मिलेंगे केमिकल इंजीनियरिंग के और बाकी सारे सब्जेक्टों के, ठीक है। तो हंड्रेड क्वेश्चन इसमें है जो सॉल्व करेंगे हम, और जो है इसके बाद में जो है करंट अफेयर्स भी जो जुलाई मंथ का है वो भी देख लेंगे, ठीक है। पहला क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि जो है एक हज़ार एल बी फीट पर मिनट को जो है आपको आ, कितने के जी सेंटीमीटर और पर सेकेंड होगा, तो ये हो जाएगा two point three zero four two के आसपास, ठीक है। इसमें जो है कह रहा है कि if the approx molar composition of air is seventy nine percent N two, twenty one percent oxygen, then mass composition of air क्या होगी, तो, तो मास में निकालेंगे तो twenty eight point eight four के आसपास आएगी, ठीक है। आ, कह रहे हैं कि वन लीटर ऑफ अल्कोहल जिसकी डेंसिटी आठ सौ दस है, उसको वन लीटर ऑफ वाटर जिसकी डेंसिटी एक हज़ार पाँच है, उन दोनों को मिलाया गया तो जो टोटल वॉल्यूम का सोल्यूशन हुआ वो कितने लीटर का हुआ, तो वन पॉइंट एट नाइन, ठीक है। One short ton equal to कितना होता है, तो वन शॉर्ट टन जो होता है नौ सौ सात के जी के बराबर होता है। Value of specific heat ratio for mono atomic gases, तो मोनो एटॉमिक गैसेस की जो स्पेसिफिक हीट रेशियो होती है वन पॉइंट सिक्स सिक्स होती है। आइसोटोनिक सोल्यूशन में क्या जो है एक तरह से सेम होता है, तो मोलर कंसंट्रेशन। कह रहा है which of the following is the least effect on solubility of gas in a solvent, तो लीस्ट इफेक्ट जो है नेचर ऑफ गैस इसका सही आंसर होगा, जो सॉल्युबिलिटी में जो है एक तरह से लीस्ट इफेक्ट डालती है। बाकी temperature, pressure, nature of solvent बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कह रहा है thickness of boundary layer is more compare to that of hydrodynamic boundary layer when value of Prandtl number, तो प्रांटल नंबर की वैल्यू जब एक से कम होती है तो वहाँ पे जो है हाइड्रोडायनेमिक बाउंड्री लेयर ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। बिंगम प्लास्टिक का जो है एग्जाम्पल क्या है, तो बिंगम प्लास्ट जो है प्लास्टिक का एग्जाम्पल सीवेज स्लज हो जाएगा। For laminar flow in a pipe the value of momentum correction factor, तो चार बटा तीन होगा, चार बटा तीन यानी कि वन पॉइंट थ्री थ्री करके भी कई बार ये ऑप्शन आ जाता है, ठीक है। रेनॉल्ड एनालॉजी क्या है, तो इसमें Nusselt upon Reynold into Prandtl plus two F, ठीक है, टू बाई एफ।
क्रीपिंग फ्लो क्या होता है? तो जब जो है रेनॉल्ड नंबर की वैल्यू जो है एक से कम होती है तो उस केस में जो फ्लो होता है उसे क्रीपिंग फ्लो कहते हैं। Viscosity of gases increase with, तो जैसे ही आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो गैसों की विस्कोसिटी भी बढ़ जाएगी। For a laminar flow surface of zero momentum is closer to, यानी कि जो है मोमेंटम कहाँ पे जीरो होता है लगभग, तो एग्जैक्टली बिटवीन में, बीचों बीच। For liquid flow through a packed bed superficial velocity as compare to average velocity through the channel in the bed is, तो लेस होगा, उसके, उसके कंपेरिजन लेस होगा, ठीक है। सोलहवां क्वेश्चन हमने सॉल्व नहीं किया है, आपको अगर आता हो तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा इसका करेक्ट आंसर क्या है, देख लीजिएगा क्वेश्चन सही से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि विच स्टेटमेंट इज ट्रू, तो ड्यू पॉइंट जो है डिपेंड करते किस किस पे, ड्राई बल्ब टेम्परेचर पे और वेट बल्ब टेम्परेचर पे, ये करेक्ट है, बाकी सब इनकरेक्ट है, ठीक है। फ्रोथ फ्लोटेशन प्रोसेस में जो पाइन ऑयल यूज करते हैं तो वो किस लिए यूज करते हैं, तो वो फ्रोथर का काम करती है। बॉन्ड नंबर किस किस का रेशियो है, तो gravity force to the surface tension force का है, ठीक है। सरफेस टेंशन या कहीं कहीं कैपिलरी फोर्स भी आता है, तो दोनों एक ही हैं। कोलाइड मिल जो है किस प्रिंसिपल पे वर्क, वर्क करती है, तो ये अट्रीशन पे वर्क करती है। सॉलिड पार्टिकल का सेपरेशन करना है on difference in their flow velocity, यानी कि वेलोसिटी पे, यानी कि टर्मिनल वेलोसिटी जिसे कहते हैं, तो क्लासिफिकेशन उसे कहेंगे, क्या कहेंगे दोस्तों, classification. The most commonly use dispersing agent to prevent flocculation, तो फ्लोकुलेशन के लिए जो डिस्पर्जिंग एजेंट आपका सिलिकेट एंड फास्फेट होते हैं, ठीक है। कह रहे कि the most suitable equipment for transportation of two hundred mesh size particle, तो 200 मेश पार्टिकल साइज के लिए जो है आपका न्यूमेटिक कन्वेयर बेस्ट रहेगा, यानी कि न्यूमेटिकली जो वर्क कर रहा है। Wet sieving in employ when the product contain, तो वेट सीविंग एम्प्लॉय वहाँ पे होगा जब वेरी फाइन मटेरियल होगी लार्ज क्वांटिटी में, ठीक है। कह रहा है कि क्रश, एक टन को क्रश करने के लिए कितनी एनर्जी कंज्यूम होगी, तो पॉइंट फाइव से one point five kilo watt hour, ठीक है। क्वेश्चन नेक्स्ट कह रहा है कि the critical radius for the curve insulation, देखिए critical radius R is equal to होता है के बाई टू एच, यानी कि यहाँ आर जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल के है, तो वही कह रहा है कि जो है अगर आर की वैल्यू घटेगी, यानी कि decrease with decrease in thermal conductivity, ये इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। In shell and tube heat exchanger fluid having corrosive and fouling tendency, यानी कि फ्लूइड जो है कोरोजिव और फाउलिंग वाला है, तो उस केस में आपको एक तरह से उसको ट्यूब साइड में इन कराओगे, क्यों? क्योंकि ट्यूबों की क्लीनिंग ईजी हो जाएगा, ठीक है। Which tube arrangement in heat exchanger facilitate highest heat transfer rate, तो जो है ट्रायंगुलर पिच हो जाएगा, एक तरह से स्क्वायर ट्रायंगुलर में, ट्रायंगुलर में ज़्यादा नंबर ऑफ ट्यूब आ जाएँगे तो हीट ट्रांसफ़र रेट भी बढ़ जाएगा। स्टेफन बोल्ट्जमैन कांस्टेंट की जो वैल्यू है वो कितनी है, तो छः दशमलव छः सात के आसपास होती है, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट है। इसमें से कर रहा है विच स्टेटमेंट इज ट्रू, तो देखिए thermal conductivity of gas are generally lower, यानी कि थर्मल कंडक्टिविटी जो है पॉइंट थ्री से पॉइंट, पॉइंट टू से पॉइंट थ्री के आसपास होती हैं, तो ये जो है करेक्ट है कि थर्मल कंडक्टिविटी गैस की हमेशा कम ही होती है, ठीक है। कह रहा है कि किस टाइप के जो है मेम, मेम्ब्रेन प्रोसेस के लिए जो है, प्रेशर जो है मतलब ड्राइविंग फोर्स में जो है एक तरह से प्रेशर ग्रेडियंट इम्पोर्टेंट नहीं है, तो वो है डायलिसिस। बाकी सब में प्रेशर ग्रेडियंट इम्पोर्टेंट है। यूटोनिक पॉइंट कौन सी होती है, तो यू, यू, जो है यूटोनिक पॉइंट एक तरह से क्रिस्टलाइजेशन में यूज होती है, ठीक है। ह्यूरिस्टिक रूल किसमें यूज होता है, तो ये डिस्टिलेशन कॉलम में यूज होता है। कह रहा है कि if atmospheric temperature and dew point temperature दोनों की वैल्यू सेम है तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी क्या होगी, तो ये हंड्रेड परसेंट होगी, ठीक है। The minimum tray spacing in distillation column of diameter less than three feet, तो वो नॉर्मली वो कितना होगा, तो जो है normally six inch. Which following efficiency can be greater than hundred percent, तो जो है मर्फी प्लेट एफिशिएंसी की जो वैल्यू होती है वो हमेशा उसकी एफिशिएंसी हमेशा हंड्रेड परसेंट से ऊपर ही निकल के आती है। कह रहा है if the pressure of a gas is increase the value of diffusivity, यानी कि प्रेशर बढ़ा रहे हो तो वैल्यू ऑफ डिफ्यूजिविटी क्या हो जाएगी, तो वो भी बढ़ जाएगी, क्योंकि प्रेशर से सारे जो है मॉलिक्यूल इधर उधर बिखरेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है which of the following fundamental thermodynamic equation is not correct, तो देखिए बाकी डेल you बराबर डेल एच या डेल जी ये सारे तो आपने देखा होगा, डेल ए का कोई भी थर्मोडायनेमिक्स में आपने इक्वेशन नहीं देखा, तो इसलिए ये करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। इसमें गिब्स फेज रूल बता रहा है कि कौन सा सही है, तो देखिए Gibbs phase rule C equal to C plus F equal to C plus two minus P होता है, ठीक है। तो उसको इधर उधर करके देखेंगे तो ऑप्शन नंबर डी वाला करेक्ट हो जाएगा। Compressibility factor for almost all gases are approximately same at the, तो ये सेम क्रिटिकल प्रेशर और क्रिटिकल टेम्परेचर पे होगा, ठीक है। कह रहा है कि which of following equation is not use for prediction of activity coefficient, तो उसमें जो है वांट हॉफ इक्वेशन का यूज नहीं होता है, बाकी सारे इक्वेशन यूज होते हैं। कह रहा है as per Dobereiner theorem for any close system form initially form of, uh, from a given masses of prescribed chemical species, the equilibrium state completely determine when two in independent variable, मतलब उसमें दो इंडिपेंडेंट वेरिएबल होने चाहिए, ठीक है। Partial molar quantity are use during study of, तो पार्शियल मोलर जो है नॉन आइडियल मिक्सचर के, अ, स्टडी के दौरान इम्पोर्टेंट होता है, ठीक है। करें इसमें से कौन सा रेफ्रिजरेंट नहीं है, तो सल्फर डाइऑक्साइड एक तरह से रेफ्रिजरेंट नहीं है। Which gas closely behave an ideal gas, तो वो हीलियम हो जाएगी। For a ideal gas difference between adiabatic compressibility and isothermal conductivity, कि उसकी वैल्यू क्या होगी हमेशा, तो पॉजिटिव होगी, ठीक है। कोलिगेटिव मीन क्या होता है, तो colligative means depending on the number of particle, particle पे जो डिपेंड होंगे उसे कोलिगेटिव कहेंगे। लुइस रेन जो है रेंडाल रूल एक तरह से lead to Raoult's law at, तो वेरी हाई प्रेशर पे हो जाएगा। For pure substance Gibbs free energy per mole equal to, तो ये जो है केमिकल पोटेंशियल के इक्वल होगा, ठीक है। क्लाउड गैस लिक्विफिकेशन प्रोसेस में जो कूलिंग होती है वो कैसे होती है, तो जब हम एक्सपेंशन करते हैं एक्सपेंशन वाल के थ्रू तब उसकी कूलिंग होती है। For same residence time maximum conversion will be obtain in which of the following case, तो सिंगल ट्यूबुलर रिएक्टर में जहाँ पे वॉल्यूम जो है इसका टू, अ, टू हो, ठीक है। नेक्स्ट है for autothermal reaction maximum conversion will be obtain in which of the following case, तो स्टीयरर टैंक रिएक्शन में जो है सबसे ज़्यादा आपका कन्वर्जन होगा इस केस में, ठीक है। नेक्स्ट है for auto catalyst reaction maximum conversion will be obtain in which of the following case, तो उस केस में stirrer tank reactor follow by plug flow reactor हो जाएगा। For which of following reaction rate does not, uh, decrease much as the reaction proceed, तो ये जो है ऑटो कैटालिस्ट में दोनों तरफ सेम होता है, तो इसमें ये हो जाएगा। डिस्पर्जन नंबर जो है प्लग फ्लो रिएक्टर का कितना होता है, तो एक तरह से जीरो होता है, ठीक है। Effectiveness factor of catalyst pellet is measure of, तो जो है पोर डिफ्यूजन रेजिस्टेंस को मेजर करता है, ठीक है। Which gas is use for determination of surface area of the catalyst, तो सरफेस एरिया कैटालिस्ट का डिटरमाइन करना है तो किस गैस का यूज करेंगे, तो वह है नाइट्रोजन गैस का, ठीक है। और कह रहा है कि if इफेक्टिव डिफ्यूजिविटी, मोलिकुलर डिफ्यूजिविटी और जो है क्नुडसन डिफ्यूजिविटी, इनका रिलेशनशिप क्या है, ठीक है। तो इफेक्टिव डिफ्यूजिविटी जो होता है दोनों का एडिशन होता है, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। Reaction with high activation energy, high activation energy वाली जो रिएक्शंस होती हैं वो मेनली कैसी होती हैं, तो वे वो स्लो होती हैं। A reactor which has non uniform and steady concentration, तो वो है प्लग फ्लो रिएक्टर हो जाएगा। फ्लो प्रोफाइल लेमिनार में, फ्लो प्रोफाइल जो होती है लेमिनार में वो किस रिएक्टर में होती है, तो वो ट्यूबुलर रिएक्टर में होती है। फैनिंग इक्वेशन किसके लिए यूज होता है, तो वो टर्बुलेंट फ्लो के लिए यूज होता है। Which of the equation is valid for laminar flow of fluid through a packed bed, तो ये जो है कर्जन कर्मन इक्वेशन हो जाएगा इसका। Which following controller has a least maximum deviation, तो पीआईडी कंट्रोलर हो जाएगा। बोर्ड स्टेबिलिटी जो है जिसमें एम्पलीट्यूड रेशियो 180 है, तो वो उस जो है क्या होना चाहिए उसका, तो वो एक से कम होना चाहिए। Frequency response of second order system will be sinusoidal when, तो डंपिंग कोएफिशिएंट क्या होना चाहिए उस केस में, जीरो होना चाहिए। In the second order under damp system, तो उसमें डी के रेशियो जो है ओवरशूट का स्क्वायर हो जाएगा। पायरोमीटर का यूज किस लिए करते हैं, तो मेजरिंग सोलर रेडिएशन बहुत हाई, ठीक है। सोलनॉइड वाल एक तरह से कैस टाइप का वाल है, तो वो ऑन ऑफ कंट्रोल वाल है। The frequency at which maximum amplitude ratio attend, उसे क्या कहेंगे, तो उसे रेसोनेंट फ्रिक्वेंसी कहेंगे। The ratio of point velocity to the maximum velocity in laminar flow through a pipe, तो वो क्या है, one minus R small R upon capital R का स्क्वायर, ठीक है। कह रहा है नेवियर स्टोक इक्वेशन किस लिए यूज होता है, तो ये विस्कस फ्लो के लिए यूज होता है, यहाँ पे फ्लो विस्कस हो। ए इंस्टेंटेनियस पॉइंट क्या है, तो एक इंस्टेंटेनियस पॉइंट वह पॉइंट है जहाँ पे क्या होता है, the flow velocity is zero, velocity जो है फ्लो का जीरो हो। नेक्स्ट है a foot valve is, foot valve क्या है, तो फुट वॉल जो है एक तरह से डायरेक्शन कंट्रोल वाल है। The equivalent diameter of six centimetre into twelve centimetre conduct is, तो जो है आठ सेंटीमीटर आ जाएगा इसका सॉल्व करेंगे तो। जो है एक तरह से बीओडी जो हम डिटरमाइन करते हैं उसका टेम्परेचर कितना रखते हैं, तो बीस डिग्री रखते हैं। रेन वाटर जो है बारिश के पानी का जो एक तरह से पीएच वैल्यू भारत में कितनी रहती है, तो पाँच से छः, बहुत इंपॉर्टेंट है, रेन वाटर का पीएच पूछता है पाँच से छः के बीच में। मीसोफिलिक टेम्परेचर का रेंज क्या होता है, तो पच्चीस से बयालीस हो जाएगा। मीसोफिलिक जो है आप वो इसमें पढ़ेंगे वाटर ट्रीटमेंट में, तो वो थोड़ा समझ में आ जाएगा क्या कह रहा है ये। कह रहा है जहाँ पे वन एक से लेके वन zero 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 micron metre के जो पार्टिकल हैं यानी इम्प्योरिटी है, वहाँ पे आपको क्या लगाना चाहिए, तो वहाँ पे रिवर्स ऑस्मोसिस हो जाएगा आर ओ, ठीक है। अगर जो है impurity point zero zero one से लेके एक के माइक्रोमीटर के बीच में है तो उसे क्या कहते हैं, तो उसे डिजॉल्व इम्प्योरिटी कहेंगे, ठीक है। नेक्स्ट इसका जो है हमने सॉल्व नहीं किया था, इसमें जो है आपका बीओडी पूछा था, ठीक है। मरकरी, मरकरी सबसे ज़्यादा किस प्लांट से निकलती है, तो थर्मल पावर प्लांट जो कोल बेस के होते हैं तो उसमें मरकरी एक तरह से पोल्यूशन का काम करती है। हजार्डस वेस्ट को जो है आ, कौन सी ऐसी इंडस्ट्री है जो हजार्डस वेस्ट को जो है एक तरह से जलाने का काम करती है, तो सीमेंट इंडस्ट्री में हजार्डस वेस्ट को एक तरह से जला भी सकते हैं, ठीक है। इसमें जो क्लैरिफायर का डायमीटर पूछा है तो इसको भी हमने सॉल्व नहीं किया। भोपाल गैस में कौन सी गैस रिलीज हुई थी, तो M I C methyl isocyanide हो गया आएगा इसका। लाइमस्टोन is predominantly, मतलब लाइमस्टोन एक तरह से क्या है, तो ये कैल्शियम कार्बोनेट है, ठीक है। कोक ओवन गैस किसकी कंपोजिशन है, तो इसमें थोड़ा सा डाउट लग रहा है मुझे, क्योंकि कोक ओवन गैस में हाइड्रोजन सबसे ज़्यादा इक्यावन परसेंट होती है, मेथेन उस चौंतीस परसेंट होती है, सी ओ दस परसेंट होती है, एन टू सात परसेंट होती है। तो इसमें जो है मेथेन दिया है तो हाइड्रोजन नहीं दिया है, हाइड्रोजन तो मुझे जो है तीसरा ऑप्शन सही लग रहा है, क्योंकि इसमें मैक्सिमम कंपोनेंट लिया है, कार्बन मोनोऑक्साइड, नाइट्रोजन और हाइड्रोजन तीनों लिया है, ठीक है, मेथेन बस नहीं लिया है। कह रहा है हाई टेम्परेचर का कार्बोनाइजेशन कोल का कितने टेम्परेचर पे कार्बोनाइजेशन होता है, तो 900 से 1150 डिग्री। प्रोड्यूसर गैस को कैसे प्राप्त करते हैं, तो जब हम स्टीम और एयर को रेड हॉट को पे पास कराते हैं तो प्रोड्यूसर गैस हमें प्राप्त होती है। रॉ मटेरियल जो है कैल्शियम कार्बाइड बनाने का जो है क्या है, तो लाइम स्टोन और कोक हो जाएगा, ठीक है। From which process propylene is recover in a refinery, तो देखिए अब जो है ये आपका इंडस्ट्रियल क्वेश्चंस हैं जो एकदम दमखम रखते हैं अपने आप में रिपीट होने के। तो कह रहा है कि जो है प्रोपिलीन को रिकवर करना है तो किस प्रोसेस से करते हैं, तो उसको fluid catalytic cracking F C C में, एफ सी सी प्लांट में रिकवर करते हैं, ठीक है। कह रहा है कि हंड्रेड परसेंट सल्फ्यूरिक एसिड को स्टोर करना है तो उसको किसमें स्टोर करेंगे, तो देखिए एक तो इसका ऑप्शन जो है लेड भी हो सकता है, ऑर्डिनरी कार्बन स्टील भी हो सकता है। जब लार्ज क्वांटिटी में स्टोर करना होगा तो ऑर्डिनरी कार्बन स्टील आएगा, छोटे लेवल पे तो उसको शीशे में शीशे के जार में आपने देखा होगा, लैब में कभी गए होंगे तो वहाँ रख सकते हो, लेकिन इसमें क्लियर नहीं बोला है कि लार्ज अमाउंट में रखना है या स्मॉल अमाउंट में। जैसे जबकि प्लांट में हमने जो है सल्फ्यूरिक एसिड जो भी हैंडल किया है तो वो जो है कार्बन स्टील के बने होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है रबड़ लाइनिंग थोड़ी सी रहती है। Which of the following is use feedstock in manufacturing of linear alkyl benzene. Linear alkyl benzene का जो फीड स्टॉक क्या है तो एक तरह से वो केरोसिन हो जाएगा। टी ए एम ई यानी कि टर्मिनाइल मिथाइल ईथर, ये जो है किसके इस इथरिफिकेशन से बना होता है, तो ये टू मेथिल ब्यूटेन के, ठीक है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि which of following use for manufacturing of terephthalic acid, तो जो है पी जाइलिन है, ठीक है। ये गुजरात में भी आया था। Pyro pyrolysis pyrolysis gasoline is obtain from which of the process, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो पायरोलिसिस जो गैसोलीन का होता है वो हाइड्रोक्रेकिंग से हम कराते हैं, ठीक है। डीसल्फराइजेशन जो होता है रिफाइनरी में वो बेसिकली कैसे होता है, तो वो एडजॉर्प्टिव होता है, यानी एडजॉर्ब करा लेते हैं जेड एन एडजॉर्बर में ले जाकर, ठीक है। नेक्स्ट है most commonly use rubber vulcanization agent, तो वो है sulphur. Plastic has a lowest cost, तो पॉलीथीन हो जाएगा, पॉलीथीन की कॉस्ट बहुत कम होती है। जिगलर नाटा कैटालिस्ट जो है किसके मैन्युफैक्चरिंग में यूज होता है, तो वैसे ये कई होता है, कई जैसे low density polythene, high density polythene, बाकी वो ऑप्शन नहीं है, तो इसमें पी टी एफ ई में भी होता है, यानी टेफ्लॉन में भी, ठीक है। ये जुलाई 2024 के करंट अफेयर्स के क्वेश्चन है दोस्तों। इसमें जो है क्या है कि जुलाई का देखना है हमें और अगस्त का देखना है करंट अफेयर्स के लिए, ठीक है। तो आपका लगभग क्लियर हो जाएगा। तो ये देख लीजिएगा, थोड़ा टाइम कम है तो इसको मैं धीरे धीरे जो है जो है स्लाइड जो है वो कर रहा हूँ। एक बार इसको थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा, बहुत अच्छा जो है इसमें क्वेश्चन जो है इसमें जो है हैं कंबाइंड सिक्सटी क्वेश्चन हैं और जुलाई के हैं, जुलाई में जितना घटित हुआ है उनको एमसीक्यू टाइप के हैं ये, तो इनको देख लीजिएगा, ठीक हैं सब, क्योंकि सिक्सटी क्वेश्चन एक्सप्लेन करेंगे तो बहुत टाइम हो जाएगा, ठीक है। और ऐसे ही अगस्त का भी हम ला देंगे तो उसको भी आप देख लीजिएगा। बाकी और क्या रहेगा इम्पोर्टेंट जो है करंट अफेयर्स में वो बता दीजिएगा, उस पर भी एक वीडियो बना देंगे। जैसे मुझे लगता है टी ट्वेंटी और जो है इसका वर्ल्ड कप वाला और एक ये पेरिस ओलंपिक, इससे क्वेश्चन आ सकता है, तो इन दोनों का बना देंगे। बाकी दोस्तों ये जो है सिक्सटी है जो जुलाई में जितनी भी जो है करंट अफेयर्स जितने भी सभी लेवल के जो भी है यही है, इसको पढ़ लेंगे तो मे बी आ जाए, ठीक है। बाकी अगस्त का ऐसे ही जो है हम ला देंगे। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। एक चीज़ और है दोस्तों, जैसे आप लोग कमेंट में कर ये लिख देते हो कि इसका ऑप्शन ये होगा, ऑप्शन ये होगा, बट थोड़ा सा एक्सप्लेन उसको अगर आप कर लो तो बढ़िया रहेगा, ताकि मुझे भी लगे कि हाँ इस फार्मूले से आपने सॉल्व किया है या इस बेस पे आप कह रहे हो, ठीक है। तो थोड़ा सा कमेंट में थोड़ा सा एक्सप्लेन भी कर दिया कीजिए, ठीक है, कि ये जो है ऑप्शन ये है क्योंकि जो है इसकी रीज़न ये है, ठीक है, थोड़ा सा और बढ़िया हो जाएगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों, जय हिंद।